हमारे यहाँ फिल्मों का एक अभिन्न अंग रहा है म्यूजिक। जब से फिल्मों की शुरुआत हुई है तब से Bollywood फिल्में अपने म्यूजिक के लिए जानी जाती हैं। एक तरफ हमारे देश में ओपी नैयर, एस डी बर्मन और शंकर जयकिशन से लेकर नदीम श्रवण, प्रीतम चक्रवर्ती, अमित त्रिवेदी और शंकर एहसान लॉय जैसे बड़े संगीतकार हुए हैं, वहीं के एल सहगल, मोहम्मद रफ़ी और लता मंगेशकर से लेकर किशोर कुमार, Kumar Sanu, उदित नारायण और Arijit Sing जैसे दिल को छू लेने वाली आवाज़ लिए ये महान सिंगर्स भी हुए हैं, जिन्होंने Bollywood के one of the most important department यानी म्यूजिक को संजो के रखा है। अपनी सुरीली आवाज़ में गाने गाकर इन्होंने न केवल कितने ही गानों को बल्कि उन गानों की वजह से उन फिल्मों को भी अमर बना दिया है। आज हम एक ऐसे ही टैलेंटेड सिंगर की बात यहाँ करेंगे जिन्होंने 20 साल तक अपनी जादुई आवाज़ से हम सब का मन मोह लिया है और आज भी वो अपनी आवाज़ का जादू बिखेरते रहते हैं। ये वर्सेटाइल सिंगर हैं KK, जिनका पूरा नाम है Krishna Kumar Kunnath. Welcome to Palat tera dhyan kidhar hai. Bollywood industry के सबसे बड़े सिंगर्स में से एक नाम आता है KK का, जिन्हें भले ही लोग बाय फेस उतना ना जानते हों, लेकिन शायद ही कोई होगा जो उनकी आवाज़ को नहीं पहचानता होगा। एक इंटरव्यू के दौरान उन्होंने बताया था कि जब वो कोई म्यूज़िक कंसर्ट करने जाते हैं तो उन्हें तब तक नहीं पहचाना जाता जब तक कि वो स्टेज पर आकर कोई गाना नहीं गा लेते। गाना सुनने के बाद ही लोगों को पता चल पाता है कि इस गाने को फिल्म में उन्होंने गाया था। उनका कहना था कि ये मेरे लिए अच्छा भी है और बुरा भी। अच्छा इसलिए कि लोग पहचानते नहीं तो कहीं भी आने जाने में दिक्कत नहीं होती, और बुरा इसलिए कि लोग गाना सुन लेते हैं लेकिन उस सिंगर का नाम तक जानने की कोशिश नहीं करते। KK का जन्म केरला में हुआ था, लेकिन उनके जन्म के बाद उनके माता-पिता दिल्ली शिफ्ट हो गए थे, जहां से उन्होंने अपनी स्कूलिंग और कॉलेज की पढ़ाई की। कॉलेज खत्म करते ही उन्होंने अपनी बचपन की गर्लफ्रेंड से शादी कर ली थी, लेकिन उससे पहले उन्हें सेल्समैन की जॉब भी करनी पड़ी थी, जिसके लिए उन्हें पाँच हज़ार तनख्वाह मिला करती थी। लेकिन छः सात महीनों में ही अपने इस काम से वो ऊब गए। उन्हें लगने लगा कि इस काम के लिए मैं बना ही नहीं हूं।
नौकरी छोड़ने के बाद उन्होंने अपनी दोस्त सिंगर शिवानी कश्यप के साथ एड फिल्म्स के लिए जिंगल्स बनाने शुरू कर दिए। हालांकि KK ने अपना पहला जिंगल 1985 में ही गा दिया था, जब वो मात्र 15 साल के थे। ये जिंगल उन्होंने लॉय मेंडोंसा के साथ गाया था। इससे जुड़ा भी एक बेहद रोमांचक किस्सा है। जब KK ने ये जिंगल गा दिया तो म्यूजिक डायरेक्टर रंजीत बड़ौत ने उनसे पूछा कि भाई तुम्हें कितना पैसा चाहिए इस जिंगल के लिए। ये सुनकर KK सोच में पड़ गए, क्योंकि उन्हें बिल्कुल भी अंदाजा नहीं था कि इस तरह के जिंगल के लिए कितने पैसे लिए जाते हैं। कुछ देर सोचने के बाद उन्होंने अपना एक हाथ उन्हें दिखा दिया, यानी पांच उंगलियां। म्यूजिक डायरेक्टर रंजीत बड़ौत ने बिना देरी किए उन्हें पांच हजार रुपए का चेक काट कर दे दिया, जिसे देखकर KK पूरी तरह से चौंक गए, क्योंकि उनके पांच उंगली दिखाने का मतलब था कि उन्हें इस जिंगल को गाने के लिए पांच सौ रुपए चाहिए थे, ना कि पांच हजार। इस तरह से KK को अपना पहला चेक मिला।
फिरता रहूं दर बदर।
KK ने अब तक तकरीबन साढ़े तीन हजार जिंगल्स गाए हैं और लगभग नौ भाषाओं में गाने गा चुके हैं, जिनमें तमिल, तेलुगु, मलयालम के अलावा गुजराती भाषा भी शामिल है।
अरे यही तो है देश की धड़कन।
Hindi गानों की बात करें तो KK करीब 500 गानों में अपनी आवाज दे चुके हैं। Hindi फिल्मों में उन्हें पहला ब्रेक मिला था फिल्म माचिस में, जहां उन्होंने छोड़ आए हम वो गलियां की पहली दो लाइंस गाई थी। लेकिन जिस गाने से उन्हें सबसे ज्यादा पॉपुलैरिटी मिली वो गाना था तड़प तड़प के इस दिल से, फिल्म हम दिल दे चुके सनम से।
तो लुट गए हम तेरी मोहब्बत में।
इस गाने ने उन्हें रातों रात स्टार बना दिया। इसके बाद उन्होंने कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा। एक के बाद एक हिट गानों की वो झड़ी लगाते चले गए। एक से एक बेहतरीन गाने देने के बाद भी अवार्ड के मामले में KK थोड़े अनलक्की साबित हुए। उन्हें करीब 16-17 बार बेस्ट प्लेबैक सिंगर के लिए नॉमिनेट किया गया, लेकिन उन्हें केवल दो बार यह अवार्ड मिल सका। एक बार उन्हें 2014 में फिल्म बचना है हसीनों फिल्म के गाने खुदा जाने के लिए और दूसरी बार उन्हें गोल्डी अवार्ड्स मिला फिल्म लाइट कैमरा एक्शन के गाने चलते जाना है के लिए। अवार्ड्स ना मिलने पर KK का कहना था कि इसके लिए भी मैं ही जिम्मेदार हूं, क्योंकि मैंने कभी अवार्ड्स लेने की तरफ ध्यान ही नहीं दिया और इंसान जो कुछ सोचता है वो सच हो ही जाता है, इसलिए इतनी बार नॉमिनेशन के बाद भी केवल दो बार मुझे अवार्ड मिल सका।
KK की बात हो और उनके एल्बम पल की बात ना हो, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। 1999 में KK ने सोनी म्यूजिक के अंडर में अपनी एल्बम निकाली पल, जिसके गाने इतने पॉपुलर हुए थे कि आज भी उन्हें लोग बड़े चाव से सुनते हैं। इस एल्बम के खास सॉन्ग थे आपकी दुआ, यारों और प्यार के पल। यारों गाना आज भी फ्रेंडशिप एंथम की तरह यूज किया जाता है।
कोई तो हो राजदार बेगरज तेरा होया।
KK को बचपन से ही शोले फिल्म का महबूबा सॉन्ग काफी पसंद था। जब वो छोटे थे तो अक्सर लोग उनसे यही गाना सुना करते थे, जिसे वो बड़े चाव से सुनाते भी थे। इसके अलावा राजा जानी फिल्म का गाना जब अंधेरा होता है भी उनके पसंदीदा गानों में से एक रहा था। आज जब हम KK के हाई नोट्स के गाने सुनते हैं तो लगता है कि ये बहुत सीखे हुए कलाकार हैं, जबकि KK ने कभी भी सिंगिंग की कोई ट्रेनिंग नहीं ली है। बस बचपन से गाने गुनगुनाते सुनते उन्होंने अपने इस हुनर को निखार लिया है। आज जहां एक तरफ छोटे से छोटे सेलिब्रिटी के साथ भी कंट्रोवर्सीज का चोली दामन का साथ होता है, ऐसे में KK कभी किसी कंट्रोवर्सी में नहीं फंसे हैं, जिसका कारण है उनका बेहद कम पब्लिक अपीयरेंस। केवल एक बार वो एक सिंगिंग रियलिटी शो में जज के तौर पर नजर आए थे। उनका कहना है कि लोग उनके चेहरे को याद रखने की बजाय उनकी आवाज को याद रखें, वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है।
हाथ तेरे हैं ना ढूंढते।
2016 में bajrangi Bhaijaan का गाना तू जो मिला बहुत कामयाब रहा था, लेकिन बावजूद इसके वो आजकल कम ही गाने गाते दिखाई देते हैं। रीजन जो भी हो, लेकिन इस अद्भुत सिंगर ने कम गाने गाकर भी लोगों के दिल में अपनी एक अलग पहचान तो जरूर बनाई है। KK बचपन से लेजेंडरी सिंगर किशोर दा के बहुत बड़े वाले फैन रहे हैं। उनके गाने सुन सुनकर उन्होंने संगीत का अभ्यास किया है। इनके अलावा माइकल जैक्सन, ब्रायन एडम्स और बिली जॉयल भी उनके इंस्पिरेशन रहे हैं। किशोर कुमार से इंस्पायर होने के बावजूद उनके गानों में किशोर कुमार का टच सुनने को नहीं मिलता। उनके गानों में कहीं भी एहसास नहीं होता कि वो किसी सिंगर को कॉपी करने की कोशिश कर रहे हैं। उनकी गायन शैली सबसे भिन्न थी। World record holder singer Kumar Sanu ने भी अपने एक इंटरव्यू में कहा था कि आज के सिंगर्स में उन्हें KK बहुत पसंद है, उनका भविष्य काफी उज्जवल है। इनके अलावा Arijit Sing कई बार अपने इंटरव्यूज में कह चुके हैं कि KK उनके लिए इंस्पिरेशन है और वो उनके बहुत बड़े फैन भी हैं। इतना ही नहीं, सिंगर कंपोजर अंकित तिवारी भी KK को अपना रोल मॉडल मानते हैं।
20 साल के करियर में उन्होंने बहुत से गाने गाए, लेकिन Hindi गानों की संख्या देखें तो ये करीब 500 रही होंगी। इस हिसाब से ये कहा जा सकता है कि इतने टैलेंटेड सिंगर को Bollywood में शायद उतना मौका नहीं मिला जितना वो डिजर्व करते हैं। एक से एक सुपरहिट Songs के बाद भी वो बहुत अंडररेटेड सिंगर रहे हैं। खैर, उन्होंने गाने भले ही उतने नहीं गाए, लेकिन जितने भी गाए वो सारे गाने आज भी लोग पसंद करते हैं और हम चाहेंगे कि भविष्य में भी KK हमें इसी प्रकार से अपने गानों के माध्यम से एंटरटेन करते रहें। That's all for today friends. I hope कि आपको ये एपिसोड अच्छा लगा होगा। अपनी राय हमें कमेंट सेक्शन में बताइएगा। बी सेफ, have fun. मिलते हैं अगली बार फिर किसी नए एपिसोड के साथ। तब तक के लिए।